नमस्कार दोस्तों, वेलकम है आपका Fantasy Expert news के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर हम लोग मैच कवर करने जा रहे हैं Trent Rockets versus London Spits के बीच में, जो ट्वेंटी नंबर मैच है उसको हम लोग कवर कर रहे हैं। हम लोग स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो स्मॉल लीग में क्या होगा, सबसे मेन कि आपको जो कोर प्लेयर्स देखने को मिलेंगे वो देखने को मिलेंगे ये कोर प्लेयर्स जो कि आपके अपोनेंट्स लेकर आएगा। अगर वो समझदार अपोनेंट नहीं है और सिलेक्शन बेस्ड टीम्स क्रिएट अगर करता है, देन आपको यही सेम टीम्स क्रिएट जो है आपके अपोनेंट्स में देखने को मिलेगी। केवल दो प्लेयर का चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। वो कौन से प्लेयर होंगे वो हम विद एनालिसिस के साथ में देखेंगे कौन से प्लेयर्स हैं। प्लस हमें नाइन प्लेयर जो ये जनता सिलेक्शन वाले दिख रहे हैं ना, कोर प्लेयर्स, उनको हम उनके साथ में नहीं जाएंगे, हम कुछ डिफरेंट करेंगे ताकि हम लोग डिफरेंट रैंक्स जो है लेकर आ सकें। क्योंकि हमारा टारगेट स्मॉल लीग की टीम से अप टू इलेवन मेंबर्स तक भी विन करना है और उससे अबोव भी विन करना है, ठीक है। तो हम लोग एक दो रिस्क लेंगे, वो कौन से रिस्क होंगे जो कि आपको भी लेने चाहिए और सेफ रिस्क होंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा Fantasy Expert news को। और अगर आप लोग Telegram पर नहीं हैं तो Telegram पर जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो आपको हमारा मिल जाएगा Telegram का लिंक। यहाँ से जुड़ेंगे, सत्रह हज़ार से ज़्यादा मेंबर हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। आते हैं हमारे पॉइंट्स की तरफ। इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा मैं डिटेल्स आपको बता देना चाहता हूँ क्या कुछ है वो। सबसे पहले ही आपको कंडीशंस बता देता हूँ इस वेन्यू की, ताकि आप टीम बनाए ना तो ध्यान आपके माइंड के अंदर है। देखो ट्रेंट ब्रिज का ये जो वेन्यू है ना, ट्रेंट ब्रिज का, ये क्या है कि शॉर्ट बाउंड्री वाला वेन्यू है। अब मैं आपको लंबा चौड़ा बताऊं उससे बेटर है कि मैं आपको शॉर्ट में बता दूं। शॉर्ट बाउंड्रीज़ वाला मैच है। शॉर्ट बाउंड्रीज़ यानी ये क्या है, बैट्समैन को फेवर करेगा, प्लस हाई स्कोरिंग मैचेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। प्लस यहाँ पर स्पिनर्स के लिए भी हेल्प है। क्यों हेल्प है? क्योंकि थोड़ी सी ड्राई विकेट ट्रेंट ब्रिज की रहती है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये नंबर्स के बेस पे, ये मैंने थ्योरेटिकली आपको बता दिया, अब नंबर्स के बेस पे भी बता देता हूँ। ये आपका नंबर दिख रहे होंगे, यहाँ पर देख लीजिए बाउंड्रीज़ क्या है, शॉर्ट है। तो मेंस के मैचेस में तो स्कोर करना काफ़ी ज़्यादा इजी होगा और हाई स्कोरिंग मैचेस ही यहाँ पर होते हैं। यहाँ पर आपको देख लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे ट्रेंट रॉकेट यहाँ पर खेली ओवल इनविंसिबल के साथ में 181 किया, बहुत बड़ा टोटल है 180, वो भी 100 बॉल्स के अंदर। टी ट्वेंटी हो तो मानते ही सही, लेकिन 100 बॉल्स के अंदर इतना बड़ा स्कोर काफ़ी मायने रखता है। वुमेंस का मैच है ये छोड़ दीजिए, मेंस के मैच में 143 बना, ये एक थोड़ा सा कह सकते हैं एवरेज स्कोर वाला मैच है। बाकी उससे पहले इंग्लैंड वर्सेस इंडिया का मैच हुआ तो भी स्कोर गया। डरहम और नॉटिंघम शायर्स के बीच में मैच हुआ, नॉटिंघम शायर और डर्बी शायर के बीच में हुआ, लीसेस्टर शायर और नॉटिंघम शायर के बीच में हुआ। नॉटिंघम शायर कौन सी टीम है, जो कि है समित पटेल का समित पटेल इसी टीम से खेलते थे और इसी वेन्यू पर खेलेंगे आज, तो की प्लेयर वो रहेंगे क्योंकि इस विकेट पे स्पिनर्स को हेल्प मिलती है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये नंबर शो कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे फर्स्ट और सेकंड इनिंग में टोटल विकेट्स निकले हैं, पेसर्स ने निकाले हैं 61, तो वहीं स्पिनर्स को भी विकेट मिले हैं कितने, आप लोग काउंट कीजिए, 24, 16 कितने हो गए यहाँ से, 43 विकेट्स, 43 विकेट्स जो है टोटल निकले हैं स्पिनर्स को। यानी आप लोग मान के चलिए कि दो विकेट पेसर लेंगे तो एक विकेट स्पिनर्स को यहाँ पर मिलने ही वाला है। ये आप लोग रेशियो पकड़ के चलेगा जरूर। फॉर्म की बात करते हैं, लंदन स्पिरिट अब तक अनबीटेबल रहा है, फर्स्ट पोजीशन पर पॉइंट टेबल में है और विनिंग करने के चांसेस हैं। लेकिन सबसे बड़ी न्यूज़ क्या आ रही है यहाँ पर वो निकल वो बात करते हैं। स्पिरिट्स की तरफ से मेन ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल जा चुके हैं, वो छोड़ चुके हैं the hundred को क्योंकि उन्हें ऑस्ट्रेलिया की जो वनडे इंटरनेशनल सीरीज़ है अगेंस्ट जिम्बाब्वे वो खेलने जाना है, तो उनके प्लेस पे ऑस्ट्रेलियन ऑल और ऑस्ट्रेलियन विकेट कीपर बैट्समैन आए जॉश इंग्लिश, ठीक है, ये टीम के साथ में जो है वो जुड़ चुके हैं, ठीक है, और ये खेलेंगे इस मैच के अंदर। अफगानिस्तान के राशिद खान भी आ चुके हैं टीम के साथ में जुड़ चुके हैं एक बार फिर से, क्योंकि उनके किसके प्लेस पे आए वो टी शमसी के प्लेस पे, जो कि पार्ट जो कि शॉर्ट टाइम के लिए रिप्लेसमेंट थे, टी शमसी के प्लेस पे आ गए राशिद खान। ये दो चेंजेस हैं लंदन स्पिरिट्स और टेंट रॉकेट्स के बीच में। प्लेइंग इलेवन की जल्दी से बात करते हैं। देखो सबसे मेन बात है, जब स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं तो आपको टॉप फोर की तरफ ध्यान में रखना होता है कि मेन टॉप फोर बैट्समैन हमारी टीम में रहेंगे, बाकी ये उससे बाकी उसके बाद में अगर कोई ऑलराउंडर आ रहा है तो पिक करना है, बाकी बैट्समैन को हम लोग छोड़ के चलेंगे, ठीक है। ये बात आपके माइंड में होनी चाहिए, भले ही टॉप फोर से नीचे वाला प्लेयर परफॉर्मेंस दे रहा हो, अगर ऑलराउंडर है तो पिक करना है, otherwise simple as a batter खेलता है तो उसको छोड़िएगा आंख बंद करके, कोई दिक्कत नहीं है अगर उसने लास्ट के दो मैच में फिफ्टी भी किया हो तो, ये रूल ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। प्लस डेथ के बॉलर्स को अवॉइड नहीं करना है, स्पेशली जो परमानेंट डेथ में गेंदबाजी करते हैं, जैसे डेनियल सैम्स परमानेंट करते हैं प्लस ल्यूक वुड, ये दोनों डेथ के गेंदबाज हैं, मस्ट हो पिक में रहेंगे। प्लस एक स्पिन डिपार्टमेंट में से किसको है, तबरेज़ शम्सी, जो कि मुझे लगता है नहीं खेलेंगे, तो फिर राशिद खान आएंगे। और राशिद खान इकोनॉमिकल तो रह ही रहे हैं, लेकिन क्या हो रहा है कि दिक्कत एक आ रही है कि विकेट एक आध विकेट से ज़्यादा नहीं मिल रहा है, तो कम बैक करेंगे। जैसे कि एक दो मैचेस में विकेट्स उतने नहीं मिले तो राशिद खान अगर कम बैक करते हैं तो मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि कम से कम दो विकेट टीम के लिए लें और छोड़ना नहीं है, क्योंकि ये बंदा आपको विकेट्स लेकर देगा, ठीक है। स्मॉल लीग के जो सेफ सेफ सिलेक्शन है, डेविड मलन, एलेक्स हेल्स और टॉम कलर कैडमोर है, मेरे ग्रैंड लीग के सबसे मेन कैप्टन यही रहने वाले हैं, क्योंकि एक ओपनर प्लेयर, प्लेयर तो फ्लॉप हो गई है। कॉलिन मुनरो, अगर आप लोग रिस्क ले रहे हैं, अगर चार बैट्समैन के साथ में जाना चाह रहे हैं तो TRT की तरफ से, तो कॉलिन मुनरो को ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। मैं इन टॉप थ्री के साथ में जा सकता हूँ, ठीक है। या फिर मैं एक चीज़ कर सकता हूँ कि मैं किसी एक वो जो इन्फॉर्म बैट्समैन है उसको छोड़ दूँ, या तो मैं एलेक्स हेल को रेस्ट दे दूँ ग्रैंड लीग वाली टीम में और किसको पिक कर लूँ, कॉलिन मनरो को। या एक ही चेंज में करूँगा जो कि ग्रैंड लीग का होगा, बाकी तीन प्लेयर स्मॉल लीग के मेरी टीम से सेम है। बाकी यहाँ से समित पटेल है, डैनियल सैम्स है और ल्यूक वुड मेरी टीम में देखने को मिलेंगे। अगर यहाँ से राशिद खान खेल जाते हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ, राशिद खान को ऐड कर सकता हूँ अपनी टीम में। अदरवाइज सेम जो मैंने आपको बताया प्लेयर्स वही मैं पिक करूँगा। लंदन स्पिरिट्स की तरफ से बात करता है, एडम रॉशिंगटन लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया, प्लस विकेट कीपिंग कर रहे हैं। अगर इंग्लिश आते हैं तो मुझे लगता है एज अ बैट्समैन ही खेलने चाहिए। इंग्लिश नहीं आते हैं और ऑस्ट्रेलियन जो विकेट कीपर बैटर है बेन मैकडरमट, अगर ये आते हैं तो ये भी खेलेंगे यहाँ पर और ओपनिंग कर सकते हैं, ठीक है। ये दो दोनों प्लेयर्स में डाउट है कौन खेलेगा कंफर्म नहीं है, लेकिन इंग्लिश की प्रोबेबिलिटी मुझे थोड़ी हायर यहाँ से लग रही है। Plus D Beldrum domestic cricket में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है और ये भी कल के लिए मेरा मैच में की प्लेयर है, तो ध्यान रखिएगा। मैंने आपको दो प्लेयर यहाँ से पहले ही सजेस्ट कर रहा हूँ, टॉम कोहलर और यहाँ से डी बेल्ट्रम, ये दो मेरी टीम के सबसे मेन की प्लेयर रहेंगे जो कि आपको ग्रैंड लीग में भी और डीटी में भी सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर नज़र आएंगे। इन दोनों में से एक प्लेयर बड़ा टोटल करेगा और हो सकता है वो आपको सिक्सटी या सिक्सटी से अबोव पॉइंट्स जो है वो दे के चला जाए और आपकी ग्रैंड लीग को मिस करवा दे, इसलिए ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी यहाँ से मैं किसी प्लेयर को नहीं लूँगा, मैं डैन लॉरेंस इनको नहीं प्रीफर करूँगा। अगर काफ़ी टॉप ऑर्डर छोड़ रहे हैं तो जीएल में आप लोग ऑयन मॉर्गन को ट्राई करेंगे, बाकी आप लोग छोड़ सकते हैं, सीधे ही दोनों डेथ के बॉलर्स लीजिए, जॉर्डन थॉम्पसन और एथन इलिस को। स्पिनर मैं इस टीम की तरफ से नहीं लूँगा, मैं एक प्लेयर स्पेशली प्रीफर करूँगा जो कि आप मेरा थर्ड की प्लेयर कह सकते हैं ग्रैंड लीग का, वो है ब्रैड will. बहुत ही अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज है, लास्ट सीजन में तीन मैचेस में इन्होंने लगभग नाइन विकेट्स लिए थे और बहुत ही अच्छे बॉलिंग इन्होंने किया था, तो मैं अपनी टीम में इंक्लू इंक्लूड कर सकता हूँ। कब इंक्लूड करूँगा, ग्रैंड लीग के फॉर्मेशंस के अंदर। बाकी यहाँ से अगर कोई खेलेगा तो मैं आपको बता दूंगा, क्रॉली अनअवेलेबल है, ध्यान रखिएगा, नहीं खेलेंगे। ग्लेन मैक्सवेल आउट आउट हो चुके हैं और बेन मैकडर्मट और इंग्लिश में से कोई एक खेलेगा। अभी परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है इस सीरीज़ में तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लास्ट टाइम पे आपको काफ़ी हेल्प करेगा क्योंकि मुझे तो पता है कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है, ये आप लोग देख लीजिए। टॉप थ्री में से यहाँ पे टॉप टू को छोड़ दिया जाए तो टीम की तरफ से कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाया, मलन और हेल्स को छोड़ दें तो ओपनर तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही है। स्टार प्लेयर एक बार फिर से मैं मार्क कर रहा हूँ, जिसने वीडियो थोड़ा बहुत भी स्किप किया उनके लिए मैं बता देता हूँ। टॉम कॉलर कैडमोर है मेरे लिए स्पेशल पिक है जिनको मैं पिक करूँगा, ठीक है। समित पटेल का होम ग्राउंड है तो वेन्यू इस पर इनको एडवांटेज है, इसलिए दो प्लेयर मेरी टीम में होंगे ही होंगे, इनको आपको अपनी टीम में रखना ही है। Specially Tom Kohler Cadmore grand league में भी स्मॉल लीग में भी प्रीफर करूँगा। ग्लेन मैक्सवेल नहीं खेलेंगे तो ईजीली आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं। यहाँ से एडम रॉशिंगटन है, बाकी कोई भी टीम यहाँ से जो लंदन स्पिरिट है ना, बैटिंग यूनिट से किसी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है क्योंकि इनका बॉलिंग यूनिट थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसी वजह से ये टीम विन भी कर रही है। लंदन स्पिरिट्स की यहाँ पर बॉलिंग यूनिट में देखेंगे तो Jordan Thompson nine wickets, Mason Cron six, Liam Dawson four, Ellis three, फिर ग्लेन मैक्सवेल दो, वुड एंड यहाँ से ब्रैडविल एक विकेट लिया है। जो सबसे मेन की बॉलर है उस पर आपको फोकस करना है, जिसमें नाथन इलिस है और ये ब्रैडविल है। ये इनके टीम के जो कह सकते हैं आप सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, जो कि विकेट्स बंडल्स में लेके जाते हैं। ये दो प्लेयर है, फोकस कीजिएगा अपनी टी, अपनी टीम बनाते वक्त। बाकी यहाँ पर सब कुछ है मेरे पास डेटा, लेकिन इतना बताने से बेटर है कि मैं आपको सीधा टीम फॉर्मेशन रेडी करके बताऊँ कैसे हो रहा है। तो मैं बात कर रहा था ये नाइन कोर प्लेयर सभी के हो रहे थे, तो हम भी एक बार फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में यही रखेंगे। चेंजेस हमारी टीम में क्या रहेगा, कोर प्लेयर में एक कोर प्लेयर में शमसी की जगह हो सकता है राशिद खान जैसे कि आएंगे, तो वो मैं यहाँ से अपनी टीम में एक ऐड कर सकता हूँ। अब बाकी दो बचे प्लेयर में मेरा एक प्लेयर रहेगा टॉम कॉल और कैडमोर है। अगर बैन मैकडरमट खेलते हैं तो देन मैं यहाँ पर हो सकता है वॉशिंगटन के प्लेस पे बैन मैकडरमट को पिक कर लूँ। अगर इंग्लिश खेलते हैं तो फिर भी मैं इग्नोर करूँगा, ठीक है। यहाँ से आप लोग ध्यान रखिएगा, ये इंटरचेंज होंगे मेरे प्लेयर, वॉशिंगटन के प्लेस पे बैन मैकडरमट अगर खेलते हैं तो, बाकी Tom Kohler Cadmore must have pick. Batting section से यहाँ से Alex Hales, David Malan and third pick जो मेरी रहेगी वो है डेनियल बेल ड्रोमंड। ये मेरी टीम के सिलेक्शन रहेंगे। तीन बैट्समैन मैंने पिक किए हैं, बाकी टीम का जो कॉम्बिनेशन है वो सब कुछ सेम रहेगा। एक चेंजेस मैंने आपको बता ही दिए। अगर शम्स राशिद खान खेलते हैं तो यहाँ पर राशिद मिलेंगे मेरी टीम के अंदर, और यहाँ पर वॉशिंगटन की जगह मैकडरमट अगर खेलते हैं तो ये ठीक है। ये मेरा पूरा स्मॉल लीग का फॉर्मेशन मैंने बता दिया है। यहाँ पर यहाँ पर चेंजेस होंगे। कैप्टन वाइस कैप्टनसी मैं लास्ट डिसीजन में ले सकता हूँ, क्योंकि दोनों ही इनफॉर्म बैट्समैन है, डेविड मलन और एलेक्स हेल्स। तो थोड़ा सा डाउट है मुझे, क्योंकि डेविड मलन थोड़ा सा इनकन्सिस्टेंट रहे कंपैरिजन टू एलेक्स हेल्स के, लेकिन फिर भी रिस्क लेंगे। ये तीनों के बीच में ही मेरा सी वी सी का सिलेक्शन रहेगा। तो फिलहाल के लिए कैप्टन मेरे डेविड मलन है, वाइस कैप्टनसी मैंने डेनियल सैम्स को अपनी टीम में रखा है। अब बात करते हैं जल्दी से तीनों हमारी जो ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन है इनको रेडी करते हैं। इनमें एक एक चेंजेस भी मुझे करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। टीम आप लोग देख लीजिए, ये ग्रैंड लीग का टीम है जिसमें कैप्टन मेरा टॉम कॉलर कैडमोर है। यहाँ से एक चेंज मुझे क्या करना है, वो सीधा मुझे यहाँ से करना है तबरेज़ शम्सी के प्लेस पे जो हमारे ब्रैड व्हील है इनको मुझे अपनी टीम में इंक्लूड करना है। तो ये मेरा ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन है, कैप्टन कैडमोर है, वाइस कैप्टन नेथन इलिस को मैंने यहाँ से किया हुआ है। आप चाहें तो इसके अंदर ब्रैड व्हील को कर सकते हैं, क्योंकि हम जो एक टीम आपको जीएल की दे रहा हूँ उससे तीन कॉम्बिनेशन बनेंगे। टॉम कॉलर फर्स्ट नंबर, ठीक है, इसमें फर्स्ट का जो ए कैप्टन आप वाइस कैप्टन कह सकते हैं ब्रैड व्हील, यानी ए तो ये हो गए, ये हो गए हमारे बी, सी जो हो गए वो हमारे Daniel Sams and D pick के अंदर हमारे हो गए डेन यहाँ से डेविड मलन। इन्हीं के साथ में सी वी सी के ऑप्शंस में बनेंगे, ठीक है। और ये ये जब बनाएंगे ना ये दोनों का, तो ये ध्यान बात है आप लोग ध्यान रखिएगा, ये जब पहले बैट कर रही हो TRT की तब आपको ये ऐसा करना है टॉम कॉलर और डेनियल सैम के साथ, यहाँ से डेविड मलन। बाकी आप लोग फर्स्ट बैट करें चाहे सेकंड बैट करें, इन तीनों के साथ में तो जा ही सकते हैं।
ठीक है, ये वाली टीम देखिए आप लोग, ये भी मेरा ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन ही है। टॉम कॉलर कैडमोर मेरे कैप्टन है, वाइस कैप्टनसी मैंने ल्यूक वुड को दिया है, वाइस कैप्टनसी आपके पास में जॉर्डन थॉम्पसन एक अवेलेबल है, डी बेल ड्रमडे, प्लस अगर बेन मैकडरमेट खेलेंगे तो मैं तो मस्ट है वो मैं रखूँगा, प्लस वो मेरे सी वी सी का ऑप्शन भी हो सकते हैं फिर स्मॉल लीग के अंदर, ठीक है, उनको मैं रखूँगा। तो ये मेरे तीन आपको इससे और कॉम्बिनेशंस बनेंगे जो कि मैंने आपको टीम का प्रीव्यू दिखा दिया। एक और ग्रैंड लीग का टीम है जिसमें समित पटेल के होम ग्राउंड्स का एडवांटेज लेते हुए मैंने वाइस कैप्टनसी दिया है, प्लस कैप्टनसी टॉम कॉलर कैडमोर को मैंने यहाँ से दिया हुआ है। बाकी सेम टीम जो है पूरी सेम है। एक चेंज मैं आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ, ये भी आप ध्यान रखिएगा कि शमसी के प्लेस में मैं यहाँ से ब्रैड व्हील को लूँगा। देखो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ मैं इस मैच में, इसीलिए मैं ग्रैंड लीग को टारगेट करूँगा और आप लोगों से भी कहूँगा आप लोग भी खेलें। होपफुली आप लोगों को वीडियो एनालिसिस टीम इन्फॉर्मेशन से आप लोग सही और सटीक टीम का सिलेक्शन कर पाएंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.